दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। ये टेस्ट नंबर जो पीटी होने जा रहा उसका टेस्ट नंबर चार है। तो इनमें पहला क्वेश्चन है, आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैंक किस देश में स्थित है? तो ये यहाँ माउंट ब्लैंक के बारे में पूछा जा रहा। तो यूरोप की अगर बात करें तो यूरोप में सबसे पहले आप यूरोप का मानचित्र के माध्यम से समझिए, ये पुर्तगाल है, पुर्तगाल के बगल में स्पेन है, तो ये पहला देश आपका पुर्तगाल है, फिर आपका स्पेन है और अगला देश आपका फ्रांस है। और इसी फ्रांस में आल्प्स फ्रांस, स्विट्जरलैंड और स्पेन से लेकर के जो ये फ्रांस और जर्मनी, स्विट्जरलैंड, इनके बीच में जो एक पर्वतमाला पाई जाती है उसी को आल्प्स पर्वतमाला के नाम से जाना जाता। और इसकी जो चोटी है उसी का नाम क्या है? माउंट ब्लैंक एक चोटी है जो कि कहाँ स्थित है? ये स्थित है फ्रांस में। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैंक कहाँ स्थित है, तब आंसर हो जाएगा फ्रांस में। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, ये यूरोप की सबसे ऊंची चोटी नहीं है। यूरोप की सबसे ऊंची चोटी अगर पूछा जाए तो कौन सी है? एल्ब्रुस है। कौन सी है? यूरोप की सबसे, यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछा जाए तब एल्ब्रुस होगा। लेकिन यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है आल्प्स पर्वत की, तो आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैंक है जो कि कहाँ है? फ्रांस में स्थित है। अब विश्व के महाद्वीपों की अगर बात करें तो ये आपका कौन सा है? ये आपका दक्षिण, ये आपका उत्तरी अमेरिकन महाद्वीप है, ये दक्षिण अमेरिकन महाद्वीप है। तो उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो आपका मैकिनले, कौन सी है? मैकिनले है। अगर दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो एकांकागुआ है। याद कीजिएगा, एकांकागुआ, एकांकागुआ। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछे तो माउंट मैकिनले है, और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो माउंट एकांकागुआ है, माउंट एकांकागुआ है। अगर अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो है। कौन सी? किलिमंजारो, किलिमंजारो है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो है। अगर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। इस ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो क्यूसिस्को है। कौन सी? कोसिस्को। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कोसिस्को है। और अंटार्कटिका जो पूरे साल भर ये बर्फ से ढका रहता है और इसकी सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो कौन सी है? माउंट, माउंट माउंट मैसिफ, माउंट मैसिफ है जिसका पूरा नाम है Mount Vinson Massif, Vinson Massif. कौन सी? माउंट विंसन मैसिफ किसकी है? अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है। तो दोस्तों एक बार फिर से आप बताइए, हमने उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पूछा तो माउंट मैकिनले, और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पूछे एकांकागुआ, और यूरोप की सबसे ऊंची चोटी पूछे तो आपको पता है कौन सी, अभी बताए एल्ब्रुस है, एल्ब्रुस है। लेकिन आल्प्स पर्वत की पूछी जाए तो आपने माउंट ब्लैंक देखा जो कि कहाँ है? फ्रांस में स्थित है, फ्रांस में स्थित है। और उसके बाद फिर एशिया महाद्वीप की अगर पूछे तो एशिया ये महाद्वीप पूरा है, तो एशिया महाद्वीप में जो पर्वतमाला है हिमालय, और इसमें सबसे ऊंची चोटी है एवरेस्ट, एवरेस्ट, एवरेस्ट। और एवरेस्ट आपकी हिमालय पर्वतमाला की सबसे ऊंची क्या है? चोटी है। और उसके बाद अफ्रीका महाद्वीप की पूछी जाए तो किलिमंजारो है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की पूछी जाए तो माउंट कोसिस्को है, और उसके बाद फिर अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो माउंट विंसन मैसिफ है। तो इतनी बातें आपको पता होना चाहिए। सात महाद्वीपों का अगर एरिया लगाने के लिए आ जाए तो वो भी आपका पता होना चाहिए। तो समझ लीजिए एक बार फिर से, तो यहाँ नंबर एक पे एशिया महाद्वीप एरिया में है, नंबर दो पे अफ्रीका महाद्वीप है, नंबर तीन पे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, और नंबर चार पे आपका दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है, और नंबर पाँच पे यहाँ अंटार्कटिका महाद्वीप है, छः नंबर पे आपका यूरोप का नंबर आता है, और यहाँ ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे लास्ट में सातवें नंबर पे एरिया वाइज आता है। अगर देशों का क्रम लगाने के लिए आ जाए तो नंबर एक पे आपका रसिया है, नंबर दो पे यहाँ कनाडा है, नंबर तीन पे यहाँ चाइना है, नंबर चार पे यहाँ अमेरिका है, नंबर पाँच पे यहाँ ब्राज़ील है, नंबर छः पे ये ऑस्ट्रेलिया है, और नंबर सात पे एरिया वाइज कौन सा देश है? अपना प्यारा सा इंडिया है। तो देशों का आर्डर हमने ये आपको बता दिया। अगर भारत में राज्यों का आर्डर लगाने के लिए आ जाए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर राज्यों का आर्डर लगाने के लिए आ जाए तो ये आपका कौन है? ये आपका राजस्थान। नंबर एक पे कौन है? तब राजस्थान हो जाएगा। नंबर दो पे कौन आ जाएगा? एमपी आ जाएगा। नंबर तीन पे कौन? इधर महाराष्ट्र आपका एरिया वाइज में आ जाए तो महाराष्ट्र हो जाएगा। और उसके बाद चौथे नंबर पे अपना प्यारा सा यूपी है। तो यहाँ पर हमने राज्यों का यूपी की भी आपको बता दिया कि आर्डर क्या है, आर्डर क्या है। अब आपका एक काम है, यूपी के ज़िले का क्षेत्रफल वाइज आप चार टॉप चार जिलों के नाम कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमको सूचित कीजिएगा कि उनका आर्डर क्या है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया होगा। तो आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी आपकी कौन, ए, माउंट ब्लैंक है, जो कि कहाँ स्थित है? फ्रांस में स्थित है। और आपको बताते चलें, आल्प्स पर्वत हुआ और उसके बाद जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप बताए थे उसका राकी पर्वत हुआ, राकी जिस, जिसे कहा जाता दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की पर्वतमाला एंडीज कहा जाता है। और यहाँ भारत में आओगे तो आपका हिमालय, भारत और नेपाल और चाइना बॉर्डर पे हिमालय पर्वतमाला, ये सभी कैसी हैं? ये सभी पर्वतमालाएं वलित पर्वत का, वलित पर्वत का एग्जाम्पल है। इनमें से जो हिमालय पर्वतमाला है ये सबसे नवीन है, इसीलिए इसे नवीन वलित पर्वत के नाम से जाना जाता है, जाना जाता है। इतनी बातें आपको हमने बता दिया। विश्व प्रसिद्ध बाकू तेल उत्पादन किस देश में स्थित है? तो बाकू जो तेल उत्पादक देश है, बाकू अजरबैजान की राजधानी है। बाकू किसकी है? अजरबैजान की राजधानी है। तो दिए गए ऑप्शन में कोई आंसर नहीं होगा, कौन हो जाएगा? अजर जो बाकू तेल उत्पादन क्षेत्र है ये अजरबैजान की राजधानी भी है और प्रमुख तेल उत्पादक भी है। वैसे जब तक उन्नीस सौ इक्यानबे में चीन ओ सोवियत संघ का उन्नीस सौ इक्यानबे के पहले आप जाओगे तो जो सोवियत संघ का भी गठन नहीं हुआ था तो सोवियत संघ के अंतर्गत ये बाकू तेल उत्पादक क्षेत्र आता था, लेकिन आज ये बाकू अजरबैजान का प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र है। तो दिए गए आंसर में से कोई नहीं होगा, रूस भी नहीं होगा। अगला नाइजर, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि नाइजर की राजधानी कौन है? तो यहाँ खार्तूम, आपको पिछले video देखा होगा तो हमने कहा था विक्टोरिया, यहाँ पर एक विक्टोरिया झील है, यहाँ याद कीजिए तंजानिया, उसके बाद आपका केन्या, फिर युगांडा, इन तीन देशों से घिरी हुई एक झील है, इसी को क्या बोलते? विक्टोरिया झील। और विक्टोरिया झील से एक नदी निकलती है, इसी का नाम है व्हाइट नाइल, यानी सफ़ेद नील के नाम से जाना जाता, व्हाइट नील। और यहाँ हमने कहा था यहाँ पर ताना झील है इथोपिया में, और यहाँ इथोपिया से ताना झील से एक नदी निकलती, उसी को ब्लू नील के नाम से जाना जाता है, ब्लू नील के नाम से जाना जाता। हमने कहा था ये दोनों नदियाँ जहाँ मिलती हैं वो कौन है? खार्तूम, यानी ये मिस्र की राज, वो सूडान की राजधानी, किसकी? सूडान की राजधानी खार्तूम है, खार्तूम है, जो कि नील नदी जहाँ पर व्हाइट नील व ब्लू नील मिलती हैं वहाँ पर स्थित है। इसके आगे इसकी संयुक्त धारा नील नदी के नाम से जाना जाता है। और इसी नील नदी पर, इसी नील नदी पर क्या एक बांध बनाया गया, उसी बांध को किस नाम से जानते हैं? तो आसवान बांध के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? आसवान बांध के नाम से जाना जाता है। अब पीछे यहाँ तेल उत्पादक क्षेत्र प्रमुख आए हैं तो उसको भी हम निपटाई देते हैं कि विश्व के प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र कौन है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर पूछा जाए घावर, घावर, घावर प्लस घावर और अब कैक, अब कै के पूछा जाए कहाँ के प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र हैं, तो ये दोनों सऊदी अरब के हैं। कहाँ के भैया? ये सऊदी अरब के हैं। आपके एग्जाम में घावर और अब कैक पूछता है तो सऊदी अरब के प्रमुख तेल उत्पाद उत्पादक यानी क्या क्षेत्र हैं। और दूसरा अगर पूछा जाए बरगान, बरगान, बरगान कहाँ का है प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र, तो ये कुवैत का है। बरगान कुवैत का है। बरगान कहाँ का है? कुवैत का। तो हमने कहा घावर व अब कैक सऊदी अरब का है, और उसके बाद बरगान कुवैत का है। और बरगान के बाद अगला ध्यान दीजिएगा गाच सारन। अगला कौन है? गा गाच सारन, गाच सारन, गाच सारन आहवाज, आहवाज, गाच सारन आहवाज अघजारी। उसके बाद आपका अघ अघ जारी। अगर ये पूछा जाए तो ये तीनों के तीनों कहाँ स्थित हैं? ये तीनों के तीनों ईरान में स्थित हैं। गाच सारन, आहवाज, आ, आहवाज, आहवाज के बाद है आघजारी, ये तीनों के तीनों ईरान में स्थित हैं। उसके बाद पूछा जाए कैंटारेल, कौन पूछा जाए? कैंटेर, कन, कैंटारेल, कैंटारेल, कैंटारेल ये कहाँ है? मैक्सिको में स्थित है। कहाँ? मैक्सिको में। कैंटेरेल मैक्सिको में स्थित हैं। बोलीवर पूछा जाए तो बोलीवर वेनेजुएला का प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र है। बोलीवर ये कहाँ का है? तो बोलीवर ये वेनेजुएला का है। बोलीवर कहाँ का है? वेनेजुएला का है। उसके बाद लूला और जुपिटर, लूला, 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 जुपिटर, लूला और जुपिटर पूछा जाए तो ये दोनों कहाँ के हैं? ये तेल उत्पादक क्षेत्र ब्राजील के हैं। कहाँ के? ब्राजील के। अगला अगर पूछा जाए रोमिला, रोमिला किर, किरकुक, रोमिला किरकुक, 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 मजनून, मजनून, मजनून। अगर ये पूछा जाए तो ये तीनों के तीनों कौन कौन? तो रू, मिल, किरकुक, मजनून, ये तीनों इराक में है। कहाँ है भैया? इराक। और इराक को ध्यान रखिएगा, भारत सबसे ज़्यादा जो पेट्रोलियम का, क्रूड ऑयल का क्या करता, आयात करता है, अपने देश में मंगाता है, तो ये इराक से ही मंगवाता है, ना कि सऊदी अरब। लेकिन पूछा जाए कि विश्व का सर्वाधिक तेल उत्पादक राज्य या देश कौन सा है, तब सऊदी अरब हो जाएगा, तब सऊदी अरब हो जाएगा। लेकिन भारत आयात कहाँ से करता है पेट्रोलियम का? तो इराक से करता है।
अगला देखिएगा, लीबिया का भी एक देख लीजिए। लीबिया में शरीर, शरीर पूछा जाए कहाँ का तेल उत्पादक क्षेत्र है, तब आपका का आंसर क्या हो जाएगा? सी शरीर, ये आपका लीबिया का है। शरीर कहाँ का है? लीबिया का है। उसके बाद जाकुम पूछा जाए तो ये संयुक्त अरब अमीरात। जाकुम कौन पूछा जाए? जाकुम पूछा जाए तो ये कहाँ का है? यूएई का है, संयुक्त अरब अमीरात का है जाकुम। और अवाली पूछा जाए तो बहरीन का है। अवाली, अवाली कहाँ है? अवाली बहरीन का प्रमुख तेल उत्पादक है। और दुखन ये बहुत पूछता है, दुखन, दुखन को तो ध्यान रखिएगा, दुखन बहुत पूछता। और दुखन ये कहाँ का है? ये कतर का है, कतर का तेल उत्पादक है। और उसके बाद ओमान का है ईबल, वो ओमान का क्या है? ईबल। ईबल पूछे तो ये कहाँ का है? ओमान का है। अगर इतने तेल उत्पादक क्षेत्र अगर आप ध्यान रखते हो तो आंसर आपका हो जाएगा। अगला, नाइजर की राजधानी क्या है? तो हमने खार्तूम की कहानी बताई दी। नाइजर की राजधानी क्या है? नाइजर की राजधानी है नियामे। नाइजर की राजधानी क्या? नियामे है। मोरक्को की राजधानी, मोरक्को की राजधानी क्या है? रबात है। उसके बाद मिस्र की राजधानी कायरो या काहिरा है, काहिरा। और काहिरा किस नदी? तो हमने अभी बताया नील नदी के किनारे स्थित है, मिस्र में है की राजधानी है। और काहिरा व अलेक्जेंड्रिया दोनों कहाँ स्थित हैं? मिस्र में। और दोनों किस नदी के किनारे? तो नील नदी के किनारे। और नील नदी के द्वारा आपको बताए थे पिछले video में किस प्रकार का डेल्टा बनाया जाता है, उसको कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, पीछे बता चुके हैं। अगला, कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो आप अगर विश्व के मानचित्र पर नज़र डालोगे तो यहाँ से हो करके ये विषुवत रेखा गुजरती है। और ये विषुवत रेखा पे पूछ रहा, अफ्रीका में एक देश यहाँ है कांगो, और इस कांगो में एक नदी भी बहती है कांगो, इसी को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो या इसी का दूसरा नाम है जायरे। तो ये जायरे या कांगो विषुवत रेखा को दो बार काटती है। तो विषुवत रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती? कांगो या जायरे। वहीं मकर रेखा को पूछा जाए दो बार तो दक्षिण अफ्रीका में एक नदी बहती है लिम्पोपो। लिम्पोपो नदी दो बार किसको काटती? मकर रेखा को काटती है। वहीं पूछा जाए कर्क रेखा को दो बार कौन काटती? तो माही। भारत की माही नदी किसको? कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो ये तीन क्वेश्चन यहाँ से तैयार हुए। अब हमने यहाँ पर आपको बताए थे विषुवत रेखा पर स्थित देश, तो हमने ट्रिक आपको बताई थी कौन सी, ई सी बी, ई सी बी से जी के जयकेश माइक, तो ई से इक्वेडोर हो जाएगा, उसके बाद सी से आपका कोलंबिया, उसके बाद बी से ब्राज़ील, और यहाँ एक आपका अटलांटिक महासागर में स्थित साओ टोम तथा प्रिंसली, उसके बाद गेबोन, उसके बाद कांगो, उसके बाद जायरे, उसके बाद युगांडा, उसके बाद केन्या, उसके बाद सोमालिया, उसके बाद माइक से आपका यहाँ आओगे तो मालदीव, उसके बाद आई से आपका क्या हो जाएगा, आई से इंडोनेशिया हो जाएगा, और इंडोनेशिया के बाद के से आपका किरबाती, किर, किरबाती। तो इतने देश विश्व के हैं जो कि विषुवत रेखा पर स्थित हैं। ट्रिक कौन सी याद रखना, ई सी बी से जी के जय केस माइक, ई सी बी से जी के जय केस माइक। पिछले video में इसको लिख के बहुत डिटेल में हमने आपको समझाया है। अब आपका काम है इस, इस रेखा पे, यानी जो, हम्म, विषुवत रेखा के बाद मकर रेखा है, कर्क रेखा है, उसको आप कमेंट बॉक्स में छापिए कि कौन-कौन से देश हैं जो मकर रेखा व कर्क रेखा पर स्थित हैं। विषुवत रेखा वाले हमने देश आपको बता दिया है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ कांगो हो जाएगा। ओल्गा नदी के बारे में भी जान लीजिए, जो रूस का शहर मास्को है, इसी ओल्गा नदी के किनारे स्थित है। और ओल्गा नदी अपना जल कहाँ गिराती है, तो ये सागर है, इसे बोलते हैं कैस्पियन सागर। आप कहोगे काला सागर क्यों नहीं, तो हमने आपको ट्रिक याद किया करवाया था डेन्यूब। यहाँ अंत में आ रहा ऐब, और जिस आदमी के पास ऐब होता है वो क्या होता, वो होता है काला। वो अच्छा आदमी नहीं होता। काला का मतलब हुआ उसके बिहेवियर से, बिहेवियर से वो अच्छा व्यक्ति नहीं है, यानी व्यवहार में, तो उसी को काला। तो ये डेन्यूब नदी किसमें अपना जल गिराती है, काला सागर में जल गिराती। ऐसी डेन्यूब के अंत में बा रहा, तो हमने कहा था यहाँ कई देशों की राजधानियाँ बांगर बिल्ला स्थित हैं, जिनमें हमने कहा था, याद कीजिए, वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, उसके बाद बिलग्रेड, बिलग्रेड के बाद फिर हमने कहा था ब्रातिस्लावा, ब्रातिस, ब्रातिस्लावा, ब्रातिस्लावा। तो वियना, बिलग्रेड, ब्रातिस्लावा, उसके बाद बुडापेस्ट। कौन सी? बुडापेस्ट। ये चार प्रमुख ध्यान रखिएगा, वियना, बेलग्रेड, ब्रातिस्लावा, बुडापेस्ट, सब वाली बांगर बिल्ला इसी डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है। तो हमने कहा था कि जो डेन्यूब नदी है, जो नील नदी अफ्रीका वाली बहती है, ये दस देश में बहती है, जबकि ये डेन्यूब नदी नौ देश में बहती है। तो ये पूछा जाए विश्व में सर्वाधिक देशों में बहने वाली नदी कौन है, तब आंसर मिस्र, लेकिन दूसरे नंबर पे कौन, इसी डेन्यूब नदी हो जाएगी। ये पिछले video में हम आपको बता चुके हैं। अगला, अगला है सर्वाधिक सर्वाधिक देशों वाला कौन सा महाद्वीप है? तो अफ्रीका महाद्वीप है। इसमें टोटल चौवन देश हैं, चौवन देश हैं अफ्रीका। और ये दूसरे नंबर का विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। नंबर एक पे कौन है? अभी हमने कहा है एशिया महाद्वीप है। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत सबसे कम वर्षों तक, तो आपको हमने कहा था इसका कैसे याद रखोगे, जी के ट्रिक, ट्रिक, जी के ट्रिक को सलाम, ये बताए थे। तो पहला गुलाम वंश आएगा, दूसरा खिलजी वंश, अगला आपका तुगलक वंश, उसके बाद फिर आपका जी के ट्रिक हो गया, ये के ऐसे लिख गया, उसके बाद सैयद वंश, फिर लोधी वंश, अंत में मुगल वंश। इसमें जो सबसे कम अगला वाला इसकी 1206 से लेकर 1290 तक का जो काल होता है ये किसका होता है? गुलाम वंश का होता है, गुलाम वंश। उसके बाद फिर यहाँ देखो कि खिलजी वंश 1290 से लेकर के 1320, मात्र कितने, तो ये निकाल लीजिए 30 साल सबसे कम यही खिलजी वंश रहता है। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन के अनुसार यहाँ बात कर रहे हैं खिलजी वंश, तुगलक वंश, ममलूक वंश, लोधी वंश, इन चार वंशों में अगर हम तुलना करते हैं तो सबसे कम कौन है? खिलजी वंश। तो इसका आंसर खिलजी वंश हो जाएगा। तुगलक वंश आपका इसके बाद बताए ही हैं कि 1320 से लेकर के 1414 तक, 1320 से लेकर के 1320 से लेकर के 1390, 1390, 1320 से लेकर के 1390 तक जो काल होता है वो कौन सा? वो तुगलक वंश होता है, जिनमें आप तेरह सौ पच्चीस से लेकर के तेरह सौ इक्यावन तक किसका रहता है? तो ये हमने ये भी आपको बताया था अलाउद्दीन खिलजी का, अलाउद्दीन खिलजी का। तो ये आपका ध्यान दीजिएगा इसको। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी नहीं, एम बी टी का, एम बी टी का, एम बी टी का मतलब मोहम्मद बिन तुगलक का, जो तेरह सौ, ध्यान दीजिएगा, तेरह सौ बी, पच्चीस से लेकर के तेरह सौ इक्यावन तक, ये काल किसका? एम बी टी मोहम्मद बिन तुगलक का है, पीछे हम बता चुके। तो यहाँ पर आपका चार ऑप्शन में अगर तुलना करोगे सबसे कम किसका होता? खिलजी वंश। इनके लिए अलग से वीडियो आपका तुगलक वंश बहुत किसी पिछले वीडियो को आपने फॉलो किया होगा, काफ़ी डिटेल में हमने बताया है। उसके बाद गुलाम वंश को डिटेल भी बता चुके हैं, लोधी वंश भी डिटेल बता चुके हैं, और ममलूक वंश या मुगल काल ये आपका क्या है अभी नहीं बताएं, इसको किसी वीडियो में भी निपटाने वाले हैं। तो यहाँ दिए गए चार ऑप्शन में क्या हो जाएगा? खिलजी वंश आपका हो जाएगा। शाइस्ता खां की उपाधि किसने धारण किया था? तो ये उपाधि जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी के द्वारा शाइस्ता, शाइस्ता, शाइस्ता खां की उपाधि धारण की गई थी। यहाँ ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहे हैं, ऑलरेडी आपके प्लेलिस्ट में जो डेली क्विज का डिस्कशन हुआ वहाँ डिटेल में बताए हैं, यहाँ बताएंगे तो बहुत लंबा video बन जाएगा। अगला पुस्तक और लेखक के नाम कौन सा हिस्सा सुमेलित नहीं है, ये पूछ रहा my life in design, My life in divine, ये डिवाइन होना चाहिए, डिजाइन कहाँ से आ गया, divine, my life in divine, ये आपका, इसको सही कर लीजिएगा। My life in divine Gauri Khan ने लिखा है, बिल्कुल बात सही है। दूसरा the big thoughts of little love, little love ऐसा कारनामा कौन कर सकता है, एक ही व्यक्ति कर सकता है, इसी बुक लिख सकता है, करण जौहर, करण जौहर। तो इसको किसने लिखा है, ये बुक लिखा है the big thoughts of little love, इसको दीपांकर ईरान ने नहीं लिखा, बल्कि अभी हमने बताया करण जौहर ने लिखा, यही गलत है। बाकी आज़ादी, फ्रीडम, फेसिज्म, फिक्शन अरुंधति राव की है। उसके बाद किचन साहब, ग्रेटिट्यूड ये विकास खन्ना की है। अगला फिर क्वेश्चन पूछा कौन पुस्तक से सही सुमेलित नहीं है, विशेष code to win Nirupama Yadav ने लिखा है। बी कमिंग, बी कमिंग यानी बी कमिंग ये आपका गलत है क्योंकि बी आचार्य ने नहीं लिखा, ये बराक ओबामा की पत्नी मिशेल ओबामा ने लिखा है। किसने लिखा, मिशेल ओबामा ने लिखा, तो ये गलत है। बाकी कोरोना कविता काल पी एस श्रीधरन पिल्लई ने लिखा है। अगला सूरज कदे मर्दा नहीं बलदेव सिंह सदा कन्नम ने लिखा है। अगला बीस सूत्री कार्यक्रम की घोषणा 1975 में इंदिरा गांधी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा, इंदिरा गांधी के द्वारा की गई थी। अगला राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में होता है और उन्नीस सौ बावन में ही सामुदायिक विकास कार्यक्रम तथा राष्ट्रीय विस्तार सेवा, राष्ट्रीय नेशनल एक्सटेंशन सर्विस, राष्ट्रीय विस्तार सेवा ये उन्नीस सौ तिरपन में शुरू होती है और उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था। यहाँ एक परिषद की और बात कर लेते हैं, राष्ट्रीय एकता परिषद पूछा जाए जिसकी अध्यक्षता पीएम के द्वारा की जाती है, इसकी गठन उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। कब, उन्नीस सौ इकसठ। उसके बाद योजना आयोग वो इसे हटा दिया गया, लेकिन योजना आयोग का गठन 1950 में हुआ था। इस योजना आयोग के स्थान पर जो अब आया है नीति आयोग, और नीति आयोग एक जनवरी, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया जाता है। अगला, सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने के लिए जो कमेटी बनी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो ये कमेटी कब बनी थी? 1999 में। और इसी से फिर क्या हुआ, असीम दास गुप्ता के द्वारा सबसे पहले जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने की सिफारिश की गई थी, की गई थी। तो ये कम, आ, बाकी जीएसटी के बारे में पिछले वीडियो में आप देखा होगा, डिटेलिंग से बता चुके हैं। इसका संबंध एक सौ एक वां संविधान संशोधन से है जीएसटी, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, मुगल काल में नगर प्रशासन का प्रधान कौन होता था? तो नगर प्रशासन, नगर यहाँ पूछ रहा है, यानी नगर का आज आप देखोगे तो उसे छोटे-छोटे परगना में बांटा गया। आज क्या होता, आज भी कोतवाल होता है, यानी जो तहसील स्तर पे परगना होते हैं उसमें कोतवाल साहब नगर की देखभाल करते हैं। वैसे उस समय भी कौन कोतवाल करता था? कौन? कोतवाल, कोतवाल, कोतवाल होता था नगर प्रशासन का प्रधान। अगला, न्यू डेवलपमेंट बैंक 2014 में फोर्टलेजा डिक्लेरेशन से चीन के शंघाई शहर में। कहाँ? तो चीन के शंघाई शहर में न्यू डेवलपमेंट बैंक या इसी को ब्रिक्स बैंक के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना होती ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका, पाँच देश हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाए? कितने? पाँच। इसका मुख्यालय पूछा जाए तो कहाँ है? शंघाई, चीन के शंघाई में। कंफ्यूज मत हो जाइएगा। ए आई आई बी, इसका मतलब एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय बीजिंग है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय बीजिंग है। और आपको बताते चलें, एससीओ जो है इसका मुख्यालय शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय भी कहाँ है? बीजिंग में है, बीजिंग में है। इसके बाद एशियन डेवलपमेंट बैंक पूछा जाए तो इसका गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ और इसका मुख्यालय पूछा जाए तो मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनीला है। उन्नीस सौ छियासठ में इसका गठन किया गया है। अगला, यूरोपियन यूनियन की स्थापना नवंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तिरानवे में हुई, यानी 1993 हुई। तो इसकी पहले उन्नीस सौ तिरपन में ही हो गई थी, लेकिन इसका नाम यूरोपियन यूनियन नहीं था, बल्कि इसे कोयला तथा आर्थिक, आ, उत्पाद परिषद के नाम से जाना जाता था। तो लेकिन इसका नामकरण एज ए यूरोपियन यूनियन कब उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स, जो कि बेल्जियम की राजधानी है। कहाँ? ब्रुसेल्स बेल्जियम की राजधानी में है। ब्रुसेल्स बेल्जियम की राजधानी है। अगला, सिंधु घाटी सभ्यता, तो इसके बारे में एक अलग से डिटेल वीडियो बनाए हैं, वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो यहाँ लिपस्टिक पूछ रहा, अंजन सालिका के साथ कहाँ से प्राप्त हुए? चन्हुदड़ो। कहाँ से प्राप्त हुए? चन्हुदड़ो। डिटेल जानना है, है तो पिछला जो वीडियो एक सिंधु घाटी सभ्यता पे है उसको देखिए, एक एक बातें हमने बहुत वहाँ डिटेल में बताई हैं। अगला, हड़प्पा सभ्यता का पतन का कारण जो फ्लड किसने माना था? तो फ्लड को माना था जॉन मार्शल ने। अगला क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो विजय स्तंभ ये आपका राजस्थान में स्थित है। राजस्थान के कहाँ? तो चित्तौड़गढ़ में। कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ राज, विजय स्तंभ राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। अगला, फतेहपुर सीकरी, जानते हो कहाँ है फतेहपुर सीकरी? सीकरी आगरा, आगरा में स्थित है आगरा। तो ये फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी आगरा यानी यूपी में है। कोलकाता मदुरई, मदुरई तमिलनाडु में है। अजंता गुफा, अजंता की गुफाएँ कहाँ स्थित हैं? तो अजंता की गुफाएँ ध्यान दीजिएगा ये महाराष्ट्र में स्थित हैं, लेकिन यहाँ जिला पूछ रहा, तो अजंता की गुफाएँ महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित हैं, इसको कमेंट बॉक्स में लिख करके आप बताइएगा, सर्च कीजिएगा, कुछ अपने आप भी करिए, इसी बहाने सर्च करिए। तो बाकी अगला देखिए, संविधान में पहला संशोधन किस वर्ष किया गया?
तो संविधान में अगर अभी तक देखोगे तो एक सौ चारवां संविधान संशोधन हो चुके हैं। तो यहाँ सौवां संविधान संशोधन पूछा जाए तो लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट भारत व बांग्लादेश के बीच जो इनक्लेव का समझौता हुआ उससे है। 101 अभी हमने कहा जीएसटी से है। 102 पूछा जाए तो ओबीसी को संवैधानिक दर्जा दिया गया उससे है। 103 पूछा जाए तो 10 परसेंट इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को जो रिजर्वेशन दिया गया उससे है। एक सौ चारवां पूछा जाए तो एक सौ चारवां ध्यान दीजिएगा एससी और एसटी का जो 2030 तक रिजर्वेशन को इंक्रीज कर दिया गया उससे है। तो ये आपके चार इधर रिजर्वेशन वो संविधान संशोधन हमने बता दिया। इसके बाद पहला संविधान संशोधन कब हुआ था? तो पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ और इससे कौन सी, तो नौवीं अनुसूची ऐड की गई। संविधान में कितनी है? वर्तमान समय में बारह अनुसूचियां हैं। तो नौवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन से, पहले संविधान संशोधन से ऐड की गई। इसके अलावा पूछा जाए कि दसवीं अनुसूची दल बदल, इसको फिफ्टी टूवां संविधान संशोधन कब, राजीव गांधी के काल में उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। तो दल बदल कानून ये दसवीं अनुसूची में है। और ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया और कब, उन्नीस सौ बानबे में हुआ है, अधिनियम है और इसे उन्नीस सौ तिरानबे से लागू किया गया। तो उसके बाद ग्यारहवीं के बाद बारहवीं अनुसूची पूछे तो बारहवीं अनुसूची चौहत्तरवां संविधान संशोधन से कब, उन्नीस सौ बानबे में किया गया है और ये भी लागू हुआ उन्नीस सौ तिरानबे से, उन्नीस सौ तिरानबे। और जो पंचायती राज वाला है वो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानबे से लागू हुआ, इसीलिए हर साल 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायत दिवस के रूप में मनाया जाता। जबकि जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन है वो कब से लागू हुआ है, तो 12 जून, कब से लागू हुआ, 12 जून दो, बारह जून उन्नीस सौ तिरानबे से लागू हुआ है। अगर पूछा जाए ग्यारहवीं अनुसूची, बारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची का संबंध पंचायत से है और बारहवीं का नगर पालिका से है। इसमें ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय हैं, ये भी क्वेश्चन पीसेस पूछ, पूछ चुका है। और इसमें बारहवीं अनुसूची में कितने, अट्ठारह विषय हैं, अट्ठारह विषय। तो यहाँ पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। अगला निम्न में से कहाँ पर विधान परिषद नहीं है, तो जैसे विधान मंडल संसद होती है वैसे विधान मंडल होता है। और विधान मंडल में कहा गया कि दो सदन हो सकते हैं, एक को विधान सभा कहा जाता है और दूसरे को विधान, ये विधानसभा है और दूसरे को विधान परिषद कहा जाता, विधान परिषद कहा जाता। और इसका उल्लेख पूछा जाए आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में किया गया।
विधान परिषद होगी या नहीं होगी, इसका उल्लेख यानी इसको बनाना व इसको समाप्त करना, इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में है। उनहत्तर में है तो वर्तमान समय में कहाँ पर विधान परिषद नहीं है? तो उत्तर प्रदेश में है, सौ विधान परिषद में मेंबर हैं, तेलंगाना में है, आंध्र प्रदेश में है, बिहार में है, बिहार में है, लेकिन ये तमिलनाडु में नहीं है, तमिलनाडु में नहीं है। उसके बाद आपका कर्नाटक में है और उसके बाद फिर जम्मू कश्मीर में है। तो कहाँ कहाँ है? जम्मू कश्मीर हो गया, जम्मू कश्मीर के बाद आपका कर्नाटक हो गया, और कर्नाटक के बाद उसके बाद हमने कहा आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश के बाद फिर आपका तेलंगाना है, तेलंगाना के बाद यूपी है, यूपी के बाद आपका बिहार है, बिहार है। तो इसको काउंट कर लीजिए। तो यहाँ पर आपकी क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः यहाँ पर आपकी क्या है, विधान परिषद है, विधान परिषद है। तो यहाँ पर आपका दिए गए क्वेश्चन का आंसर तमिलनाडु हो जाएगा, तमिलनाडु में नहीं है, नहीं है। पश्चिम बंगाल में भी नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगला, भारत में दो बार कौन राष्ट्रपति रहे हैं? तो जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये दो बार लगातार क्या हैं, राष्ट्रपति बने हैं, राष्ट्रपति बने हैं। अब हमने राष्ट्रपति के नाम हमने कहा था, पूरे याद करना हो तो हमने कहा था प्रसाद पल्ली जाकर गिरे, तो प्रसाद पल्ली जाकर गिरे, और उसके बाद बताए थे अली जात नहीं ज्ञानी, उसके बाद तीसरी लाइन बताए थे प्रसाद पल्ली जाकर गिरे अली जात नहीं ज्ञानी, उसके बाद बताए थे रमा शंकर ने, रमा शंकर ने नारायण और, नारायण और किससे, कलाम से पतली गली में जाकर मिले। सारे राष्ट्रपतियों का बिल्कुल यही आर्डर है, तो याद कीजिए। पहला हमने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बताया, उसके बाद प्रसाद पल्ली, पल्ली मतलब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, फिर आपका जाकर जाकिर हुसैन, उसके बाद गिरे तो बीबी गिरी, और बीबी गिरी के बाद फिर आते हैं यम हिदायतुल्ला, और उसके बाद यम हिदायतुल्ला एकमात्र राष्ट्रपति अब तक हुए हैं जो मुख्य न्यायाधीश थे। उसके बाद बीबी गिरी फिर आते हैं तो प्रसाद पल्ली जाकर गिरे, उसके बाद बताए यानी कौन, तो हमने कहा कि अली जात नहीं ज्ञानी, तो फखरुद्दीन अली अहमद, और फखरुद्दीन अली अहमद के बाद फिर आपका बेटी जत्ती, बेटी जात, और नहीं से आपका नीलम संजीव रेड्डी, और नीलम संजीव रेड्डी के बाद आपका ज्ञानी जैल सिंह, और ज्ञानी जैल सिंह के बाद फिर आपका रामा शंक, रामासामी रामासामी, अगला वाली जो लाइन उसको दोहराइए, तो हमने कहा था कि रमा शंकर, तो रामास्वामी वेंकट रमन, और उसके बाद फिर शंकर से शंकर दयाल शर्मा, और उसके बाद फिर किससे मिले तो आपका नारायण यानी क्या नारायणन, और क्या नारायणन के बाद फिर आपका ए पी जे अब्दुल कलाम, और ए पी जे अब्दुल कलाम के बाद फिर आपका लास्ट में पतली, पतली से आपका प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, और प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के बाद आपका लास्ट में फिर कौन, प्रतिभा प्रणब मुखर्जी और प्रणब मुखर्जी के बाद फिर रामनाथ कोविंद। ये सारे राष्ट्रपतियों का बिल्कुल यही कार्यवाहक इसमें राष्ट्रपति भी आ गए, तो बिल्कुल यही क्रम है। आज़ादी का अमृत महोत्सव जो मनाया गया ये कहाँ से मनाया गया? तो आज़ादी का जो अमृत महोत्सव ये कहाँ? साबरमती आश्रम गुजरात से इसे शुरू किया गया है। अगला गोवा, अगला आया है गोवा को फुल स्टेट पूर्ण राज्य का दर्जन किस संविधान संशोधन के अंतर्गत मिला? तो ये गोवा को मिला है छप्पन छप्पनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी के द्वारा गोवा को एक फुल स्टेट का दर्जा दिया जाता है जाता। इसके अलावा पैंतीसवां और छत्तीसवां संविधान संशोधन याद रखिएगा, सिक्किम को सिक्किम को फुल राज्य का दर्जा यानी छत्तीसवें संविधान संशोधन 1975 से मिलता और पैंतीसवें संविधान संशोधन 1974 से इसे सह राज्य का दर्जा दिया जाता है, सह राज्य का दर्जा दिया जाता है। तो ये आप सिक्किम का ध्यान रखिए, सिक्किम वाला बहुत पूछता। उसके अलावा अगर इनका तीन सौ इकहत्तर ए बी सी डी ऐसे आप देखोगे तो विशेष राज्य का जो दर्जा दिए गए उनके लिए संविधान में स्पेशल अनुच्छेदों का उल्लेख किया गया। उन्हीं में से गोया, गोवा का हमने बताया था आई गो, आई गो, आई गो, आई गो, गो से गोवा, आई गो, आई गो, आई का मतलब हुआ तीन सौ इकहत्तर आई में पूछा जाए किसका उल्लेख किया गया तो गोवा का। और सिक्किम का, सिक्किम का ध्यान दीजिएगा तीन सौ इकहत्तर तो हमने कहा एफ है, इसको ऐसे डुंडी घुमा दो तो छः बन जाएगा, छः से सिक्किम, तो तीन सौ इकहत्तर एफ में किसका उल्लेख है? सिक्किम का है। उसके बाद तीन सौ इकहत्तर एच पूछा जाए, तीन सौ इकहत्तर एच को बना दो आपका क्या, तो एच को बना दो, समझिएगा समझिएगा तो तीन सौ इकहत्तर एच, एच में हमने कहा था इसको ये डुंडी घुमा दो तो ये आ बन जाएगा, आ का मतलब हुआ अरुणाचल प्रदेश। तो तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर एच का संबंध किससे है? अरुणाचल प्रदेश का है। और उसके बाद आपका तीन सौ इकहत्तर जी पूछे तो एक ही पूर्वोत्तर का राज्य है जिसमें जी आता मिजोरम, इसको जी मिला दो तो मिजोरम तीन सौ इकहत्तर जी में है। उसके बाद तीन सौ इकहत्तर के का पूछा जाए या आगे अन्य पूछे जाए तो समझिएगा कैसे याद रखोगे, तो तीन सौ, तीन सौ इकहत्तर आई जे, आई जे के, ये आपके स्पेशल राज्य जो इम्पोर्टेंट है वो हमने आपको बता दिया, वो हमने आपको बता दिया। तो इसका आंसर गोवा वाला क्या हो जाएगा? छप्पनवां संविधान संशोधन। अगला, आर्थिक उदारीकरण के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत का प्रधानमंत्री उन्नीस सौ इक्यानबे में एलपीजी की नीति अपनाई जाती है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। और इस समय पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला, फरवरी 2021 में हिंद महासागर क्षेत्र इंडियन ओशन रीजन के रक्षा मंत्रियों की मेजबानी इस बार की कौन कर रहा? तो इस बार की भारत कर रहा है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी 2020 के लोकतंत्र सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा रहा है? तो पहले इसका आंसर समझ लीजिए, इसका स्थान भारत का 53 रहा। भारत की रैंकिंग कितनी रही? भारत की 53 रही है। तो इसका मतलब यानी अन्य समझिएगा, इसमें लोकतंत्र सूचकांक जो है एक कौन जारी करता? तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा ये जारी किया जाता है, जारी किया जाता। 2019 वाले में भारत की रैंकिंग देखोगे तो आपका कितनी इक्यावन रही है, और इस बार 2020 में दो और खिसकी तिरपन हो गई। लेकिन इसका अगर मेंस में आपको या निबंध में लिखना हो तो भारत में लोकतंत्र को हमेशा यानी क्या इसकी रैंकिंग खराब रही, क्योंकि 2014 में भारत की जो लोकतंत्र में रैंकिंग थी वो कितनी थी? सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन थी, और आज कितनी पहुंच गई है? 53 पहुंच गई है। तो लोकतंत्र जो लोकतंत्र के आ, समर्थन में बातें करते हैं उन, उन्हें इनसे सीखने की ज़रूरत है। और इसमें जो मानक है, मानक को चार आधारों पे किया जाता है। कौन? अगर जीरो से चार है तो अथॉरिटेरियन रेजिम को बताता है। अगर चार पॉइंट जीरो वन से लेकर छः के बीच है, छः के बीच है, और उसके बाद फिर छः पॉइंट जीरो एक से लेकर कितना तो आठ है, और उसके बाद आठ से लेकर के आठ पॉइंट जीरो वन से लेकर अगर दस है तो ये कहलाता है डेमोक्रेसी। यहाँ पर फुल डेमोक्रेसी है, यहाँ पर कैसी है? फुल डेमोक्रेसी है। और अगर छः पॉइंट जीरो वन से लेकर के और आठ के बीच है तो यहाँ पर आपका दर्शाता है कैसी, यहाँ पर फ्ला, फ्ला, फ्ला माने होता दोष, दोषपूर्ण आपकी डेमोक्रेसी है, दोषपूर्ण आपकी कैसी है? डेमोक्रेसी है। तो ये चार कैटेगरी में चार कैटेगरी बनाई गई हैं जो कि लोकतंत्र को इससे परिभाषित किया जाता है। तो भारत आपका फुल डेमोक्रेसी में नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद अन्य बात करते टॉप किसने किया, तो आपको देखो इसको एक ट्रिक से याद करवाते हैं, क्योंकि अभी आप तुरंत देश रट तो लोगे लेकिन एग्जाम में इतना प्रेशर होता कि हम भूल जाते हैं, लेकिन लॉजिकली याद किए हैं तो हमेशा वो याद रहेगा। कैसे हम याद करेंगे? तो नॉर्वे जो देश है वो बर्फ़, वहाँ बर्फ़ जमा रहती है, तो बर्फ़ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? आइस, और बर्फ़ को ही बोलते हैं स्नो। तो आ पहले आ रहा तो आइस वाला पहले आएगा, स्नो वाला बाद में आएगा। तो आइस से आपका कौन सा देश हो जाएगा? आइसलैंड हो जाएगा। स्नो से स्वीडन, स्नो से क्या हो जाएगा? स्वीडन। तो आप याद कर सकते हो कि नॉर्वे में आइस जमा होती, बर्फ नहीं, आइस, आइस आ वाला पहले, फिर आपका आइस स्नो, और बर्फ को ये स्नो भी बोलते हैं। तो आप इसके टॉप नंबर एक पे नॉर्वे हो जाएगा, नंबर दो पे आइसलैंड हो जाएगा, नंबर तीन पे स्वीडन। टॉप थ्री आपके कम से कम पता होना चाहिए। अब यहाँ इससे आपका क्वेश्चन लोकतंत्र वाला कुछ भी आएगा तो आप कर ले जाओगे। अगला, रेलवे ने सभी हेल्पलाइन नंबरों को मिला करके विलय करके, कई दिक्कतें होती थी, कई नंबर होते थे, तो इन सबको मिला करके एक वन थ्री नाइन एक सौ उनतालीस में सबको मर्ज कर दिया। कोई आपको कंप्लेन करनी है किसी भी प्रकार की तो आप वन थ्री नाइन पर कंप्लेन कर सकते हैं। अगला, सिक्सटी थ्री ग्रैमी अवार्ड में किस सिंगर ने कितनी, ध्यान दीजिएगा, अट्ठाईसवीं बार अवार्ड को अपने नाम जीता है, वो कौन सा है? Singer Beyonce Knowles. Beyonce Knowles को ये अवार्ड दिया गया। और लास्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की तलवारबाज सीए भवानी देवी, सीए भवानी देवी ने टोक्यो ओलंपिक जो होने जा रहा है उसमें पहली भारतीय, पहली भारतीय टिकट हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई। ये हैं आपकी चेन्नई, चेन्नई की। और चेन्नई कहाँ है? तमिलनाडु में। कहाँ है? तमिलनाडु में है, तो ध्यान रखिएगा। अगला जो अभी ओलंपिक होने जा रहा, ये इसी में लिख दिया गया, ये कहाँ होगा? टोक्यो में। इसके बाद 2024 वाला कहाँ होगा और 2028 वाला कहाँ होगा? तो 28 वाला कहाँ होगा? लॉस एंजल्स में होगा। और ये 2024 वाला कहाँ होगा? तो इसको कमेंट बॉक्स में आप लिख करके बताइएगा। तो आज का ये डिस्कशन यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को दबा करके रखिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आपका कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और लेकिन अपनी प्रतिक्रिया रिस्पांस ज़रूर दीजिए, तभी सुधार हो पाएगा। तो इसी के साथ अपनी बात को विराम देते हैं। धन्यवाद।